Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं condenser माइक्रोफोन्स के बारे में। आज का वीडियो डिफरेंट होने वाला है बिकॉज आज इस वीडियो में थोड़ा सा मैं आपसे क्यू एंड ए भी करूंगा, आपसे क्वेश्चंस पूछूंगा। सो, सबसे पहला क्वेश्चन मेरा ये है, जब आप प्लान करते हो किसी भी condenser microphone को परचेज करने के लिए, सो सबसे पहली चीज़ आपके माइंड में क्या आती है, आप क्या चीज़ देखते हो? मे बी आप सबसे पहले उसकी ब्रांड देखते हो, हाँ ये ब्रांड है, मुझे इस ब्रांड का microphone चाहिए। देन उसके बाद आप क्या सर्च करते हो यूट्यूब पे कि रिव्यूज़ कैसे हैं। एग्जैक्टली ऐसे ही होता है, 99% ऐसे ही होता है। मैंने भी अपने माइक्रोफोन्स इसी तरीके से लिए हैं, सो मेरे को पता है कि हाँ मोस्ट ऑफ द जो लोग हैं ना वो इसी तरीके से अपने माइक्रोफोन्स परचेज करते हैं। लेकिन यहाँ पे दिक्कत क्या है, अब फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक condenser microphone है Rode NT1A। अब ये मैंने लिया है एंड मैं इसको अनबॉक्स करूंगा एंड इसका रिव्यू करूंगा। सो, ये मैंने जब परचेज करा है, मेरे को अच्छा लगता था तभी मैंने इसको परचेज करा ना। So majority of the videos में आपको यही चीज़ मिलेगी, ये microphone सबसे बेस्ट है। मैं एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दूं, मैं इस microphone को ये नहीं कह रहा हूँ कि ये बेकार है, Rode NT1A बेकार है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत अच्छा microphone था और अभी भी है एंड आगे भी रहेगा, इस पे तो नो डाउट आराम से मुझे ट्रस्ट है कि ये microphone अच्छा लेजेंडरी रहेगा ही रहेगा। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि अगर आपने सिर्फ इसकी वीडियो देखी और आपने देखा कि रिव्यू अच्छा है, सब लोग अच्छा बोल रहे हैं, आपने ले लिया। बहुत सारी अदर चीज़ें भी होती हैं जो आपको देखनी चाहिए अपने condenser microphone को परचेज करने से पहले। अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियोस में majority of the time unboxing होती है एंड उसके बाद ऑन पेपर जो स्पेसिफिकेशंस होती हैं वो आपको बता देते हैं। मैंने भी ऐसा करा है, बहुत सारे अनबॉक्स करे हैं मैंने प्रोडक्ट्स, सेम मैंने ये चीज़ करी है। लेकिन आपको क्या लगता है जो ऑन पेपर स्पेसिफिकेशंस हैं, क्या आप उससे रिलेट कर पाओगे अपने आउटपुट को कि अगर आप रिकॉर्ड करोगे ये स्पेसिफिकेशंस हैं सो आपका आउटपुट ऐसा निकलेगा? नहीं, आपको देखना पड़ेगा एग्जैक्टली वो microphone कैसा वर्क करता है। क्योंकि बहुत बार ऐसा होगा, आपने बहुत बार सुना ही होगा कि microphone में हाई एंड बहुत अच्छा है। बहुत सारी वीडियोस में देखा है और ख़ासकर इस microphone के लिए, Rode NT1A के लिए, इसमें ना हाई एंड बूस्टेड है, वो एयर ऐड कर देता है। ठीक है जी, बहुत अच्छी बात है। लेकिन क्या आपको लगता है आपकी वॉइस पे जो एयर है वो ऐड होने से नेगेटिव इंपैक्ट आएगा या फिर पॉजिटिव इंपैक्ट आएगा? दोनों हो सकते हैं, बिकॉज ये डिपेंड करता है आप किस टाइप से मिक्सिंग करते हो, प्रोसेसिंग करते हो अपने वोकल ट्रैक्स या फिर गिटार ट्रैक्स, इंस्ट्रूमेंट ट्रैक, किसी भी रिकॉर्डिंग को। अगेन मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, इस microphone की मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ। ये microphone मैंने खुद परचेज करा है, अप्रॉक्सीमेटली 2 साल शायद हो गए होंगे, मुझे टाइम याद नहीं है। कार्ट में या फिर डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, जाके चेक कर सकते हो। अंधेरे में अनबॉक्सिंग करी थी, उस टाइम इतना बड़ा मेरे पास सेटअप भी नहीं था। सो, ये microphone मैं अब यूज़ क्यों नहीं करता हूँ? अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो ना, वो मैं यूज़ कर रहा हूँ, रिकॉर्ड कर रहा हूँ MXL990 पे। मैं ये क्यों नहीं यूज़ कर रहा हूँ? जस्ट बिकॉज ये जो है हाई एंड जैसा कि इसमें थोड़ा सा बूस्टेड है, तो मेरे को मेरी ही साउंड अच्छी नहीं लगती है, बिकॉज मेरी जो साउंड है ना वो थोड़ी सी हाई एंड में है। एंड अगर आपकी टोन भी इस टाइप की है, आपकी जो साउंड है इस टाइप की, आपकी मतलब जो आवाज़ है वो थोड़ी सी पतली है, अगर आप उस केस में ऐसा कोई भी microphone यूज़ करते हो जो कि हाई एंड में बूस्टेड है, जिसमें हाई एंड बूस्टेड है, एयर बहुत ज़्यादा ऐड है, सो वो कहीं ना कहीं आपका जो आउटपुट है वो हार्श हो सकता है। लाइक like मुझे Rode NT1A के साथ ऐसा लगता है, तो इसीलिए मैं इस microphone को यूज़ नहीं करता हूँ। एंड इसका मतलब ये नहीं है कि मैं इस microphone को यूज़ पहले मैंने नहीं करा है, मैंने काफ़ी बार करा है, बहुत सारी वीडियोस भी हैं जहाँ पे मेरी आवाज़ जो है वो चीखती हुई एकदम आई है। सो, मैंने कहा भाई ये microphone किसी दूसरे काम के लिए यूज़ करेंगे, नॉर्मल मैं इस microphone को यूज़ नहीं कर सकता। सो, यहाँ पे हर microphone का अपना एक टोन है, आपको किस टाइप की टोन चाहिए, यूज़ आपको देखना होगा। अब आप डेली यूज़ में Rode NT1A को यूज़ नहीं करोगे। अगर आपका कोई सिंगर है या फिर आप सिंगर हो, अच्छे से वोकल्स गाना चाहते हो, बिल्कुल आप Rode NT1A को यूज़ कर सकते हो। लेकिन आपको ध्यान रखना होगा आपकी आवाज़ अगर ज़्यादा पतली है सो Rode NT1A माइट भी आपकी जो आवाज़ है उसको हार्श बना दे। अब एक काम करते हैं, यहाँ पे मेरे पास कौन कौन से माइक्रोफोन्स हैं मैं आपको वो बता देता हूँ। So Rode NT1A, MXL 990 जिस पे अभी ये रिकॉर्ड हो रही है मेरी साउंड। एंड एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, यहाँ पे ये जो आप मेरी साउंड सुन रहे हो ना, ये थोड़ी सी प्रोसेस्ड है। अब प्रोसेसिंग में क्या करा है मैंने, थोड़ा सा नॉइस को रिमूव करा है, कंप्रेस करा है, देन उसके बाद लिमिटर से थोड़ा सा वॉल्यूम बूस्ट करा है, दैट्स इट. इसके अलावा कुछ भी नहीं करा है। मेरे पास कौन कौन से mic हैं, ये दो माइक्स मैंने आपको बता दिए। देन उसके बाद दो माइक्स मेरे पास और हैं। यहाँ पे है सबसे प्यारा दुलारा आपका AT 2020, बट मैं इसको भी यूज़ नहीं करता हूँ। एंड एक microphone और है मेरे पास AKG P120। सो आप देख रहे हो कि मैंने ऐसे पीछे से निकाला, सो मैं अभी चेयर पे बैठा था, दो microphone मैंने पीछे रख रहे, रखे हुए थे एंड दो microphone मैंने आगे रखे थे, एक microphone मेरा लगा हुआ है। सो चार microphone मैंने आपको बता दिए। एक microphone मैं आपको और बताता हूँ जो कि मतलब इनसे अगर कंपेयर ना करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, बट फिर भी मेरे पास था, सो मैंने सोचा क्यों ना इसके बारे में भी, आई I mean mean, इसको भी इंक्लूड कर लें। सो ये है Maono का AU-A03 microphone, बहुत ही बजट वाला है, सबके बारे में अभी बात करेंगे। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले सुन लेते हैं। अगर मैं नॉर्मल इस टाइप से बात कर रहा हूँ, सो क्या microphone, आई मीन कौन सा microphone की टोन कैसी है। सो अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो वो सुन रहे हो MXL990 पे, काफ़ी अच्छा microphone है। एंड इस microphone की खास बात पता है क्या है, वो जो एयर वाला है ना, इसमें इफेक्ट मतलब हाई एंड बूस्टेड नहीं है, जो कि आपको एक नेचुरल साउंड देती है।
साथ में आपको एक बहुत ही मतलब न्यूट्रल टोन मिलती है। अभी आप आवाज़ सुन सकते हो एंड इसको हमने और भी टेस्ट करा है, रिकॉर्ड करे थे वोकल्स एंड गिटार्स, और वो भी लाइव करे थे, सेपरेट नहीं करे थे, लाइव वोकल भी एंड गिटार भी एक साथ। उस वीडियो का लिंक आपको कार्ट में मिल जाएगा, वो तो भाई जाके आपको देखनी ही पड़ेगी, काफ़ी अमेजिंग वो रिकॉर्डिंग हुई है। अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो वो सुन रहे हो MXL990 पे एंड अब ये जो साउंड है ये रॉ साउंड है, कोई भी प्रोसेसिंग इस पे नहीं है, किसी भी टाइप का पॉप फिल्टर यूज़ नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ सामने एक मेरे mic है, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, फोम शील्ड कुछ भी नहीं है। एंड यहाँ पे जो मेरी केबल है वो है रोड की केबल है वो, एंड सिक्स फीट की केबल है। ऑडियो इंटरफेस पे जो सेटिंग्स हैं वो 50% पे सेट है मेरा वॉल्यूम लेवल। एंड अब मैं करता हूँ mic को चेंज। अब जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो वो सुन रहे हो Rode NT1A  microphone पे। आपको बेसिकली यहाँ पे जो है वो टोन सुननी है, टोन किस टाइप की है। एंड अभी सेटिंग्स बिल्कुल सेम है, कोई भी पॉप फिल्टर नहीं है, ऑडियो इंटरफेस सेम है, गेन सेट है 50% पे। अब जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो वो साउंड आपको आ रही है ऑडियो टेक्निका AT 2020 से। यहाँ पे वायर सेम है, ऑडियो इंटरफेस पे सेटिंग सेम है, प्रोसेस्ड साउंड नहीं है, अनप्रोसेस्ड साउंड है, नॉइस जितनी भी है आपको समझ में आ रही होगी। बेसिकली आपको टोनल क्वालिटी यहाँ पे देखनी है किस टाइप की मिल रही है। कोई भी पॉप फिल्टर नहीं है, कुछ भी नहीं है, सेम सेटिंग्स हैं जो पहले दो माइक्स पे मैंने यूज करी थी। अब जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो वो आ रही है AKG P120 पे एंड सेम सेटिंग्स हैं। अगेन ऑडियो इंटरफेस का जो गेन लेवल है वो 50% पे सेट है, वायर भी सेम है, पॉप फिल्टर नहीं है, साउंड एकदम ही रॉ है, प्रोसेसिंग बिल्कुल भी नहीं है इस पे। अगेन मैं याद दिलाना चाहूँगा आपको सिर्फ टोनल क्वालिटी देखनी है, यहाँ पे टोनल क्वालिटी चेक करनी है। अब जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो वो रिकॉर्ड हो रही है Maono AU-A03। काफ़ी बजट सेगमेंट का ये microphone है एंड टोनल क्वालिटी अभी आप देख सकते हो, कोई भी पॉप फिल्टर नहीं है, सेम सेटिंग है, ऑडियो इंटरफेस की 50% पे गेन नॉब सेट है एंड जो केबल है वो भी सेम है, सारी चीज़ें सेम है। जो आप साउंड सुन रहे हो वो अनप्रोसेस्ड है एंड यहाँ पे आप टोनल क्वालिटी देख सकते हो किस टाइप की आपको मिल रही है। Now back to our MXL990 and अभी जो आप मेरी साउंड सुन रहे हो वो MXL990 से आ रही है, जैसे पहले आ रही थी, मतलब इंट्रो में आ रही थी। एंड यहाँ पे पूरी प्रोसेस्ड साउंड है ये। सो अब आप जज कर सकते हो कि किस टाइप की टोनल क्वालिटी ये माइक्रोफोन्स आपको प्रोवाइड करवाते हैं। अगर आपको इन डेप्थ जानना है कि कैसे ये वोकल्स पे परफॉर्म करेंगे, कैसे गिटार्स पे करेंगे, सो उसके लिए आपको वेट करना होगा क्योंकि थोड़ा सा टाइम उसमें लगेगा। मैं काफ़ी टाइम से प्लान कर रहा हूँ, मेरे पास जितने माइक्रोफोन्स हैं एटलीस्ट मैं उस पर वीडियोस बनाऊँ, उनके कंपैरिजन वीडियोस बनाऊं। बट मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा मैं सिंगर नहीं हूँ, सो मुझे वेट करना है अपने फ्रेंड्स का। लॉकडाउन की सिचुएशन है, अभी थोड़ा सा डिले उसमें हो सकता है। कमेंट्स में मेरे को काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं microphone से रिलेटेड, सो कुछ क्वेश्चंस का आंसर कर देते हैं।
सर मेरे को B M eight hundred mic लेना है, प्लीज़ बताओ B M eight hundred mic कैसा है, क्या मैं ले लूँ?
B M eight hundred mic की बात करूं सो यार देखो प्राइस वाइज अगर आपका प्राइस ना बिल्कुल ही वो हज़ार बारह सौ वाला है, उससे ऊपर आप स्पेंड नहीं कर सकते हो, सो उस केस में आप ले सकते हो। मैंने ऑलरेडी वीडियोस बनाई हैं W R eight hundred, B M eight hundred, links आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, चेक कर सकते हो। बट ये जो माइक्रोफोन्स हैं बी एम सीरीज़ के, जो बी एम एट हंड्रेड वाले माइक्रोफोन्स हैं, आप उन माइक्रोफोन्स को कंपेयर नहीं कर सकते हो जो अभी मैंने नाम लिए हैं जिन माइक्रोफोन्स के, उनके साथ। साथ में अगर मैं माउनो की बात करूं सो उसको भी आप इन इन जो माइक्रोफोन्स हैं उससे कंपेयर नहीं कर सकते हो, बिकॉज ये एक प्रीमियम लेवल के माइक्रोफोन्स हैं, प्रीमियम लेवल के condenser माइक्रोफोन्स हैं। बट हाँ, वो वाले भी जो माइक्रोफोन्स हैं वो अपनी प्राइस को जस्टिफाई करते हैं। Maono AU-A03 three thousand के अराउंड है, पूरी किट मिलती है, सो वो जस्टिफाई कर रहा है। बी एम एट हंड्रेड अपनी प्राइस को जस्टिफाई कर रहा है हज़ार बारह सौ वाली प्राइस को। बट अगेन मैं याद दिलाना चाहूँगा, इन microphone से आप कंपेयर नहीं कर सकते हो।
सर लिविट के microphone कैसे हैं? एल सी टी टू फोर्टी और L C T four forty pure. Sir बताइए क्या मैं ले लूँ वो भी? अच्छे microphone है शायद, आप बताइए आपका क्या कहना है।
सी लिविट के माइक्रोफोन्स की अगर बात करें सो मैंने लिविट के माइक्रोफोन्स यूज़ ही नहीं करे हैं, सो मैं उस पर कमेंट कर ही नहीं सकता हूँ। यार सिंपल सी बात है ना, जो चीज़ मेरे पास है मैं उसको यूज़ करके आपको रिव्यू दे सकता हूँ, बता सकता हूँ कैसी है, लेकिन जो चीज़ मेरे पास है ही नहीं सो उसको मैं कैसे रिव्यू कर सकता हूँ एंड आपको मैं कैसे बोल सकता हूँ कि आप वो लो या फिर ना लो। सो ये इशू है। एंड मैं ये नहीं कि दूसरों की तरह बोल दूँ हाँ जी ये ले लो अमेज़न पे देख के, ये ले लो ये अच्छा है, मेरा वो स्टाइल नहीं है।
सर ए के जी के mic कैसे हैं? पी टू ट्वेंटी और P four twenty.
A K G P two twenty, four twenty again मैं बोलना चाहूँगा, मैंने एक आध बार शायद यूज़ करते हुए देखा है, बट अपने स्टूडियो में, अपने होम स्टूडियो में मैंने उसको यूज़ नहीं करा है। सो अगेन जो चीज़ मैंने यूज़ नहीं करी है मैं उस चीज़ पे कमेंट नहीं कर सकता कि वो अच्छी है या बुरी है, ना ही मैं उनको कंपेयर कर सकता हूँ मेरे पास जो बाकी प्रोडक्ट्स हैं। इन फ्यूचर अगर मेरे पास कोई भी microphone आता है सो उसकी अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो तो आपको मिल ही जाएगी। एक चीज़ और बोलना चाहूँगा, जब भी आप कोई microphone का रिव्यू देखो सो वहाँ पे उस microphone का आपको देखना है कि ट्रू इमेज वो कैसी है, नेचुरल साउंड उसकी कैसी है, मतलब जो है रॉ साउंड कैसी है। कभी भी अगर आप कोई रिव्यू देख रहे हो वहाँ पे रिकॉर्ड करके आपको दिखा दिया है पूरा ट्रैक, सो समझ लेना वहाँ पे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, बिकॉज आपको पता ही नहीं चलेगा कि रॉ साउंड कैसी है। किसी भी microphone का अगर आपको रिव्यू देखना है सो उसकी रॉ साउंड सुनना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए, एंड उसके हिसाब से आपको जज भी करना पड़ेगा कि हाँ मेरी आवाज़ पे भी ये सूट करेगा। वैसे अगर आप मेरा ओपिनियन लो सो अगर आपको ये चीज़ें देखनी है सो आप किसी शॉप पे जाके, ऑनलाइन नहीं ऑफलाइन शॉप पे जाके देख सकते हो कि ये microphone कैसा है, एंड आप उसी शॉप पे जाना जहाँ पे माइक्रोफोन्स आप टेस्ट कर पाओ, एंड अगर आप अमेजोन से लेते हो तो वहाँ पे भी आप देख सकते हो अगर किसी microphone पे रिटर्न पॉलिसी है कि अगर आप प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हो आपको पैसा रिफंड हो जाएगा। सो आप वो भी ट्राई कर सकते हो, आराम से अपने घर पे टेस्ट कर सकते हो माइक्रोफोन्स को। सो ये कुछ बातें थी, मैंने सोचा आपसे शेयर करी जाए। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है, लेकिन अगर आप देखोगे सो इसमें आपका फ़ायदा हो जाएगा अगर आप प्लान कर रहे हो एक condenser microphone लेने के लिए। आई होप वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिली होगी एंड ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा है सो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब एंड मैं मिलता हूँ बहुत ही जल्दी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स हैं या queries हैं सो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हो। बट अगेन मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, ऐसे किसी प्रोडक्ट का नाम मत लेना जो मैंने यूज़ ना करा हो। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।